दोस्तो नमस्कार रीट भरती 2021 की काउंसलिंग शुरू हो चुकी है यहाँ पर नए अपडेट आ चुका है यहाँ पर आप देख सकते हैं 31 तरीक यह नहीं कल रात के अंदर जो अपडेट आया है कि भई आपका जो फोरम है फोरम भरना चाहिए काउंसलिंग करवाना चाहिए रीट के अंदर तो उसकी भरती आ चुकी है कक्सा 6 से लेकर 8 तक और दोस्तो कक्सा 1 से लेकर 8 तक सभी भरती रीट की जो भी तैयारी कर रहे है उनकी वेकेंसी आ चुकी है दोस्तों यहाँ पर क्या दे रखा है पूरी जानकर यह आप इस वीडियो के माध्यम से देखेंगे कुल कितनी पोश्ट आई है कुल कितनी आई है दोस्तों सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर आपको बता जता हूँ जो कक्सा आट से 6 से आट तक कक्सा 6 से आट तक दिट्टिय लेवल की वेकेंसी है 13865 वेकेंसी है जिसके अंग्रेजी के अंदर 4430 पद है उसके बाद देखेंगे दोस्तों हिंदी के अंदर 1930 पद से असकरत के अंदर 9006 कुर्दू के अंदर 309 पंजाबी के अंदर 175 शिंदी के अंदर 10 सामाजिक अजियन के अंदर 2515 और सामाजिक विग्यान और घनित के अंदर 3175 पीचे तर तो दोस्तों ये जो वेकंसी है सामाने पदाव के लिए है और जो विकलांग कैटिगरी है विकलांग कैटिगरी के अंदर भी यहां पर आपका दे रखा है करना क्या है दोस्तों ये आपका ओनलाइन आवेदत 10 जनुवरी से लेकर 9 फरवरी के मद्य चलेगा उसके क्या हो जाएगा आवेदत बंद हो जाएंगे ओनलाइन फोरम भढ़ने की परकिरिया अपनी वेबसाइट SSO के उपर आप जाकर देख सकते हैं SSO राजस्तान.govornment.in के उपर आप जाकर देख सकते हैं उसके बाद में दोस्तों यहां पर आपको जो देखिए जो आपकी फी नंबर यानि 55% जरूरी है उसके बाद में भूतपूर सेनिक विद्वाओं के लिए 55-40% विकलंक सेनिक लिए और अगर आप केवल 12 डिस्टिक्ट से हैं तो 36 नंबर आपको लेके आने जरूरी है दोस्तों यहां पर एक और दे रखा है कि एक से ज़्यादा ओनलाइन आवे सकते हैं दोस्तों सबसे पहली बार आपको यह चीज आपको इधान बे रखनी है अब यार्थियों को ओनलाइन आवेदन सेक्सेनिक और प्रात्मिक सिक्सार रिट 2021 के समस्त में रोल नंबर प्रापतांका उन्तिनांक और माद्यमिक सिक्सार बोर्ड बोर्ड की विस्वयों भरने अनिवारी हैं जो भी आपने फॉरम लगाया उसका फॉरम लगाना अनिवारी है और दोस्तों यहाँ पर आवेदन सुल्क आप देख सकते हैं 100 रुपे, 70 रुपे, 60 रुपे, 70 रुपे और 80 रुपे यह आपको फॉरम फिष देना ज़रूरी है तो चलिए ऑन लाइन आवेदन आप सभी के लिए फोरम भड़ने की परकिरिया दोस्तों आप भर सकते हैं वेतन की बात करें दोस्तों वेतन आपको जब दो वर्सें दो वर्स के अंदर 23,700 रुपे आपको वेतन मिलने वाला है उसके बाद में आपका वेतन दो साल होने के बाद में अच्छा वेतन पास होने चाहिए और दोस्तों यहाँ पर आपके साथ में बी एड डिपलोमा भी होना जरूरी है तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरी वेकंशी आपकी आच चूकी है रीट वालों के लिए सबसे बड़ी वेकंशी है और यहाँ पर आप फॉरम भर सकते हैं रिट लेवल सेकेंड के बारे में और दोस्तों अगर आप रिट लेवल की सेकेंड के बारे में जानना चाहते तो वीडियो को लाइक करें सेर करें के लिए M I के लिए उसके बाद में अती संता यस और दोस्तों यह देखिए M D कैटिगरी की भी पोश्ट हैं यहां पर आपको ध्यान में रखना है कि किस परकार से आपको फॉरम बढ़ना है देखिए लेवल दिट्टिय की बात करें उसके बाद में यहां पर आप देख सकते है दे आरक्षन और यहनि अगर आप वी आई हैं कम सुनाई दे रहें उनके लिए भी हैं कम सावन बादी तार उनके लिए भी आरक्षन दे रखा आप बिल्कुल दोस्तों आरक्षन दे रखा है उसके बाद में दें कि सभी का आरक्षन दे रखा है दोस्तों सभी का प्रश्राप मेंसेज भी कर सकते हैं तो थेंक यू सो मच वीडियो गों लाइक करें अपने सुजाव देतरे हैं यहां देखें सभी की डिश्टिक वई अलगलग डिश्टिक वई पोड्स आपके सामने दे रखी है हिंदी की है जिस संसकर्त की है सभी की पोश्ट जिलेवार दे रखी है और यहाँ पर अस्ता अक्सर भी किये हुए है चली देखिए लाइक शेयर कमेंट्स कीजी अपने सुजाब देते रही धन्यवात